Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhash. चलिए देखते हैं कल मार्केट काउंट हो सकता है, कौन सा स्टॉक्स आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का लॉजिक क्या है। कल वीकली एक्सपायरी होने वाला है, कौन से जगह पे मार्केट सपोर्ट है, कहाँ पे रेजिस्टेंस है, कहाँ तक मार्केट ट्रैवल कर सकता है, ये सारे पॉइंट हम लोग डिस्कशन करेंगे। कल हम लोगों ने डिस्कशन किया था, अगर ये स्विंग क्रॉस करता है पचास से साठ रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा, thirty seven thousand five hundred ये लेवल तक मार्केट जा सकता है। पाँच से दस रुपये यहाँ पे क्रॉस करने के बाद इमीडिएटली ये नीचे आ गया और ये लेवल एक वॉलेटिलिटी जोन रहेगा, हम लोगों ने क्लियर किया था। Thirty six thousand nine hundred के नीचे ही हम लोग ये थोड़ा सा बेरिश बनेगा, इसके नीचे ये एग्रेसिव सेलिंग कर सकते हैं। आज अगर हम लोग देखेंगे ये पॉइंट पे इसी लेवल के अंदर ये वॉलेटिलिटी डेफिनेटली क्रिएट किया है इमीडिएटली thirty six thousand nine hundred के आसपास, क्योंकि यहाँ से ये स्विंग लेके ब्रेकआउट दिया था, ऊपर की तरफ मूव हुआ था, इसी लेवल पे थोड़ा सा सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया जहां से रेजिस्टेंस मिलना चाहिए था, फिर ये नीचे की तरफ आया, तो स्लो एंड स्टडी एक डाउन साइड का प्रेशर यहाँ पे है। तो कल इमीडिएटली अगर thirty six thousand nine hundred का लेवल ये क्रॉस करता है इंट्राडे के अंदर, हम लोग इसको शॉर्ट कर सकते हैं। पचास से साठ रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा, उससे ज्यादा का जरूरत नहीं है। और कहाँ पे ओपन होना चाहिए, देखिए दो तीन पॉइंट पे ओपन हो सकता है। अगर बहुत बड़ा गैप अप खुलता है फिर हम लोग को प्लानिंग डिफरेंट होगा, लेकिन अगर ये थर्टी सेवन थाउजेंड के अंदर कहीं पे और thirty six thousand nine hundred इसी रेंज के बीच में कहीं पे ओपन होता है और ये क्रॉस करता है इमीडिएटली, फिर यहाँ पे एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। इमीडिएट सपोर्ट कहाँ पे, अगर हम लोग देखेंगे थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास एक इमीडिएट सपोर्ट दिख रहा है, thirty six thousand six hundred thirty या फोर्टी लेवल तक, तो एक अच्छा लेवल है, ऑलमोस्ट ढाई सौ पॉइंट यहाँ पे मिल सकता है, एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है अगर ये कल फ्लैट खुलता है। अगर thirty seven thousand zero two zero इसके ऊपर कहीं पे ओपन होता है, इसके ऊपर ओपन होने से ये फिर थोड़ा सा पॉजिटिवनेस में मूव कर सकता है, अपसाइड मूव कर सकता है। इसके पीछे का अगर रीजन आप लोग देखोगे, यहाँ पे एक छोटा सा चैनल के अंदर मार्केट मूव कर रहा है, बहुत बड़ा रेंज नहीं है, ट्रेंड नहीं है, इसी रेंज के अंदर ये मूव कर रहा है। अगर यहाँ से नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है, अ, thirty six thousand nine hundred first half में, तो आप लोगों को थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास टारगेट होना चाहिए। अगर ये डायरेक्टली ओपन हो जाता है that means यहाँ पे थोड़ा सा पॉजिटिवनेस हो जाएगा, फिर ये क्लोजिंग प्राइस के आसपास ये सपोर्ट बन जाएगा और ये लेवल ब्रेक नहीं करेगा और फिर अपसाइड ये मोमेंटम कर सकता है, एक अच्छा बुलिशनेस हो सकता है। तो कल हम लोग वेट करते हैं कौन से साइड मार्केट ओपन होता है। बहुत बड़ा गैप डाउन खुलेगा तो भी ये रिवर्स हो सकता है, इसके पीछे का रीजन क्योंकि यहाँ पे सपोर्ट जोन है थर्टी सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ये सारे सपोर्ट जोन है, तो अगर बहुत बड़ा गैप डाउन खुलता है दो सौ ढाई सौ पॉइंट तो भी ये रिवर्स हो सकता है, या फिर थोड़ा सा हम लोग प्राइस एक्शन देखेंगे। I hope ये पॉइंट समझ में आ रहा है। सबसे बेस्ट ट्रेड आप लोगों को मिलेगा अगर ये फ्लैट खुल जाए। हाँ, जितने लोग हेज करके रखते हैं, अभी मार्केट मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था थर्टी एट थाउजेंड हो गया, thirty six thousand six hundred, four hundred.
ये दो लेवल अभी हेज करके लोग रखे होंगे। 38,000 तो बहुत ऊपर लेवल पे जा चुका है। अभी अगर हम लोग नियरेस्ट स्विंग देखेंगे 37,300 के आसपास एक रेजिस्टेंस है, 36,600 ये एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह लेवल मेंटेन करेगा। तो इसी लेवल के बीच में ये वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। हो सकता है 200-250 पॉइंट ये आ जाए, लेकिन इन द एंड में वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकता है। तो चलिए अभी हम लोग निफ्टी देख लेते हैं। बैंक निफ्टी एक चैनल के अंदर था जो डाउन साइड शिफ्ट हो रहा था धीरे धीरे। अगर हम लोग निफ्टी देखेंगे डेफिनेटली एक रेंज के अंदर है, लेकिन एक फ्लैट लाइन के अंदर है। तो ये सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग ट्रेड दिख रहा है। अगर ये 17,600 क्रॉस करता है इमीडिएटली आपको बाई करना पड़ेगा। अगर ये 17,520 या 30 के नीचे निकलता है, इस रेंज के नीचे निकलता है, तो आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट भी अच्छा दिख रहा है क्योंकि लास्ट स्विंग इसी लेवल के आसपास ये वेट किया था 1700, 450, 1700, 430 या 40, ये लेवल टारगेट होना चाहिए। एक अच्छे लेवल पे है। यहाँ पे एक रेंज बनाया हुआ है। मॉर्निंग आवर में देखते हैं कौन से साइड 15 मिनट का कैंडल सस्टेन करता है, फिर उसके बाद हम लोग उसी साइड प्लान कर सकते हैं ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि मार्केट एक रेंज के अंदर फंसा हुआ है। चलिए अभी हम लोग स्टॉक देख लेते हैं। पहला स्टॉक है यूबीएल। अगर हम लोग देखेंगे यहाँ से ऑलरेडी एक ब्रेकआउट दे चुका है, एक अच्छा मोमेंटम हो चुका है। आज भी हम लोग ये स्टॉक देख रहे थे। इसके बाद ये ऑलमोस्ट लास्ट स्विंग के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। कल अगर ये फ्लैट खुलता है, क्रॉस करता है, तो एक अच्छा मोमेंटम हो सकता है। 1640 के ऊपर हम लोग इमीडिएटली इसको प्लान कर सकते हैं बाइंग करने के लिए। 6 से 7 रुपीज का स्टॉप लॉस रहेगा, वन इस टू टू टारगेट होना चाहिए, कंटिन्यूशन में जा सकता है क्योंकि ट्रेंड अभी ये स्टॉक के अंदर एक बुलिश दिख रहा है। चलिए हम लोग नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है टेकेम। इसके अंदर भी एक अच्छा ब्रेकआउट ऑलरेडी दे चुका है। मैं आपको सिमिलर पॉइंट पे बात कर रहा था, यहाँ पे एक रेंज है, ब्रेकआउट दे चुका है, ये फिर से कंटिन्यू हो सकता है। 1515 के ऊपर हम लोग इसको प्लान कर सकते हैं। 5 टू 6 रुपीज का स्टॉप लॉस रहना चाहिए, वन इस टू टू आपका टारगेट होना चाहिए। एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है, ये कंटिन्यूशन में जा सकता है। अगर गैप अप खुल गया तो इसको इग्नोर कर देना। अगर लेट से 1520 या 25 में कहीं पे ओपन होता है, इसको इग्नोर करना पड़ेगा क्योंकि उस टाइम पे फिर प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है एचडीएफसी बैंक। अगर हम लोग देखेंगे ये लास्ट स्विंग के आसपास ट्रेड कर रहा है, यहाँ पे प्राइस एक्शन सेलिंग के साइड दिख रहा है और सबसे बड़ा bank Nifty slow and steady नीचे आ रहा है क्योंकि हैवी वेट स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे की तरफ आ रहे हैं। यहाँ पे सेलिंग प्रेशर अभी भी है। कल हम लोग देखते हैं यहाँ पे ऑलरेडी ये लो रिटेस्ट कर चुका है। कल अगर ये निकलता है तो डेफिनेटली 1500 एक राउंड लेवल है और यहाँ पे सपोर्ट भी दिख रहा है, तो एक अच्छा ट्रेड मिल सकता है। अगर ये कल फ्लैट खुल जाता है, गैप अप खुल जाता है तो ये सस्टेन कर जाएगा। पाँच छः रुपये ऊपर नीचे खुले चलेगा, लेकिन अगर 10 15 20 रुपये ऊपर खुल जाता है तो ये सस्टेन कर जाएगा। लेकिन तीन चार रुपये या फ्लैट खुल जाता है तो हम लोग इसको सेल कर सकते हैं। 1503 जीरो आपका स्टॉप लॉस रहना चाहिए, 4 टू 5 रुपीज़ का वन इस टू टू टारगेट होना चाहिए। अगर ये कंटिन्यूसली जा रहा है तो 1510 या 20 के आसपास आपका टारगेट रखना है। एक अच्छे लेवल पे ये दिख रहा है सेलिंग के साइड। नेक्स्ट स्टॉक है आईजीएल। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे एक सेलिंग का प्रेशर आपको दिख रहा होगा, कंटिन्यूसली सेलिंग आया, उसके बाद एक रिवर्सल आया, फर्स्ट पुल बैक में हम लोग बाई नहीं करते हैं और ये कंटिन्यू जा रहा है। ये स्विंग अगर फिर से क्रॉस करता है 520, फाइव से लेकर 520 यहाँ पे एक सपोर्ट एरिया है, तो इसी लेवल तक ये आ सकता है। 538 के नीचे हम लोग इसको सेल कर सकते हैं, 38 या 39 फ्लैट खुलने के बाद अगर ये क्रॉस करता है दो से तीन रुपए का स्टॉप लॉस रहेगा, वन टू टू टारगेट होना चाहिए, एक अच्छे लेवल पे दिख रहा है। I hope ये सारे पॉइंट आपको समझ में आ रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करें फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, थैंक you.